हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने YouTube channel online GK GS classes में। आज का जो क्लास है हिंदी के सिलेबस से रिलेटेड है और यह जो है आपको रियल में फ़ायदेमंद वाला ये वीडियो हो सकता है। हिंदी में सौ में सौ अगर आप स्कोर करना चाहते हैं तो ये वीडियो जो है शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा। इसमें जो बताए गए हैं बातें उसे अगर आप फॉलो करते हैं तो यकीनन जो है आप मेहनत भी करेंगे तो सौ में सौ आ ही जाएगा, है कि नहीं। देखिए हिंदी का सिलेबस क्या है, class 12th Hindi syllabus, जिसमें जो है ई बुक के और ग्रामर देखिए। ऑब्जेक्टिव की बात करें तो ग्रामर से जो है आता है और उसके बाद जो है बुक से आता है, है कि नहीं। ग्रामर यानी कि व्याकरण, तो ग्रामर से जो है लगभग पचास क्वेश्चंस जो हैं ऑब्जेक्टिव आएंगे आपके, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं है। पचास क्वेश्चंस जो हैं आपके ये बुक से आएंगे, गद्य खंड और काव्य खंड से। पचास गो बुक से और पचास गो जो है ग्रामर से। सौ गो ऑब्जेक्टिव रहेगा जिसमें से पचास गो कोनो आपको जो है बनाना है। प्रश्न मेरा ये है कि कहाँ से आप कितना बनाएंगे। देखिए ये गद्य खंड में से जो है एक सौ तीस गो क्वेश्चन हमने इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव के आपके लिए बनाए थे, जो बहुत सारे लोग देखे भी होंगे। काव्य खंड में जो है एक सौ तीस गो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के इम्पोर्टेंट जो है हमने वीडियो बनाए थे, वॉइस रिकॉर्डिंग वाला आप देखे होंगे। ग्रामर के बारे में जो है आप अच्छी तरह से जानते हैं, अगर नहीं जानते हैं ना, आप यूट्यूब पे मेरे चैनल पे आए हैं तो चैनल में एक प्लेलिस्ट होता है, प्लेलिस्ट में जाइएगा और दो हज़ार तेईस टॉपर बैच हिंदी ट्वेल्थ लिखल होगा, वो प्लेलिस्ट के खोलिएगा तो एक बउआ के तरह ग्रामर को बताया गया है। पहले वर्ण, फिर जो है शब्द, फिर वाक्य, फिर संज्ञा, सर्वनाम, आप पढ़ लीजिए, है कि नहीं। पूरा ग्रामर आपको पढ़ाया गया है, आप पढ़ लीजिए। तो वहाँ से ग्रामर कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आपको ग्रामर कंप्लीट नहीं है तो यहाँ से अगर गद्य खंड या काव्य खंड के एक सौ तीस, एक सौ तीस प्रश्न देख लेते हैं तो बुक से भी जो है आप पचास में पचास मार के आएंगे, है कि नहीं। या पचास वो तो बनाना ही है। ये दोनों वीडियो के लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। लिंक नंबर वन जो है गद्य खंड का है, लिंक नंबर टू जो है काव्य खंड का है। अब ये ऑब्जेक्टिव की बातें हो गई यहाँ तक, ठीक है ना। सब्जेक्टिव की बातें करेंगे कि निबंध है, निबंध कौन-कौन ऐसा निबंध है जो इस बार दो हज़ार तेईस के बोर्ड एग्ज़ाम में आएगा, आ कैसे उस पे हमको लिखना है। तो हम आपको बता दिए हैं कि कौन-कौन ग्यारह गो टॉपिक है, कौन-कौन आपको बता दिए हैं।
और कैसे उस पर लिखना है वो भी हम आपको बता दिए हैं। नहीं देखेंगे तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, तीसरा नंबर जो लिंक आपको मिलेगा ना वो होगा निबंध वाला, ठीक है ना, पूरा आपको बताएंगे। अब जो है ये जो है ना सब्जेक्टिव के, इस सब्जेक्टिव के पहला प्रश्न है और इस सब्जेक्टिव के दूसरा प्रश्न है सप्रसंग व्याख्या करें। सप्रसंग व्याख्या मतलब कि एक्सप्लेन करें, हिंदी में इंग्लिश में कहें तो, ठीक है। तो इस सप्रसंग व्याख्या करने वाला में से दो गो प्रश्न जो है काव्य खंड का रहता है और दो गो प्रश्न जो है गद्य खंड का रहता है, ठीक है ना। दो गो काव्य खंड और दो गो गद्य खंड के। आ एकर हेडिंग जो रहता है कहता है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो किन्हीं दो अवतरणों का सप्रसंग व्याख्या करें। यानी कि दो गो काव्य खंड और दो गो गद्य खंड में रहेगा, चार गो रहेगा, एकरा में से दो गो के कोनो के एक्सप्लेन करेला है। तो इसके लिए जो है हम काव्य खंड के आठ गो इम्पोर्टेंट ऐसा क्वेश्चन बताए हैं जो आपके एग्जाम में से एग्जाम में जो है एगो कोनो आवे वाला है। आ ये गद्य खंड के जो है हम आठ गो बताए हैं बताए हैं जिसमें से कोनो एगो आवे वाला है, यानी कि सोलह गो हम बता दिए हैं जेकरा में से कोनो आएगा। आ कैसे एक्सप्लेन करना है ये भी हम आपको बता दिए हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक नंबर फोर जब ओपन करेंगे तो आपको मिलेगा कि सप्रसंग व्याख्या कैसे करें, ठीक है, लाइव बताया गया है। और उस वीडियो के लिंक में जो है ये दोनों आठ आठ इम्पॉर्टेंट टॉपिक का लिंक आपको मिलेगा, वहाँ से आप कंप्लीट कीजिए। देखिए मेहनत तो आपको करना होगा, चाहे जैसे करें। अगर आपको बेटर रिजल्ट लाने हैं ना तो ये 25 दिन जो आपके पास बचे हुए हैं, 24 दिन, उसमें बहुत ज़्यादा मेहनत करना होगा, यही हम आपको बताना चाहते हैं। पांचवा नंबर है कि आवेदन पत्र कैसे लिखें। दुनिया के सबसे आसान प्रश्न एक आता है कि आवेदन पत्र कैसे लिखें और एक रहता है कि भाई या बहन के पास जो है पत्र कैसे लिखें या माता पिता के पास पत्र कैसे लिखें। तो आपको भाई बहन माता पिता वाला नहीं बनाना है, हम आपको आसान भाषा में जो है आवेदन पत्र बनाना सिखा दिए हैं, तो ये जो है आप बना लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो पांचवा नंबर लिंक खोलिएगा उसमें आपको ट्रिक से सिखाया गया है कि आवेदन पत्र कैसे लिखें, ठीक है। अब जो सब्जेक्टिव के चौथा नंबर जो प्रश्न होगा ना सर, चौथा नंबर होगा प्रश्न उत्तर वाला।
दस गो प्रश्न रहता है जिसमें से कहता है कि निम्नलिखित में से किन्हीं पांच प्रश्नों का उत्तर दीजिए। एगो दो नंबर के रहता है। आप लोगों का बहुत सारा रिक्वेस्ट है कि सर बताइए कौन कौन आएगा, तो हमने तीस गो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको बताया है, ठीक है ना। हिंदी के दो नंबर वाला तीस गो प्रश्न बताए हैं, और जेकरा में से पाँच गो कंफर्म है कि आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा। जिसको विश्वास है वही लोग वीडियो देखिएगा, ये मत कहिएगा कि नहीं अबई तो वो सब आदमी मत देखना वीडियो, ठीक है ना। तब तीस गो हम गेस करवाए हैं। लिंक नंबर जब आप सिक्स सेवन एट खोलिएगा तो वो वीडियो के तीनों के लिंक है, ठीक है। अब जो है सातवां नंबर में हिंदी में प्रश्न होता है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का उत्तर दीजिए। ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पाँच नंबर के होता है, छः गो प्रश्न रहता है, ठीक है ना, जिसमें से कहता है कि निम्नलिखित में से किन्हीं तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। तो ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न छः गो रहता है, जेकरा में से जो है तीन गो बनावेला रहता है। तो ये भी अभी तक इसका हम वीडियो नहीं बनाए हैं, लेकिन बहुत जल्द जो है इस पे हम वीडियो लेकर आएंगे। आ छः गो या सात गो, लगभग दस गो ऐसा क्वेश्चन बताएंगे जिसमें से तीन गो आपके बोर्ड में आ जाएगा। ये अभी तक हम नहीं बताए हैं, जो नहीं हम बताए हैं उस पर जो है रियल में हम काहे कहें कि बताए हैं, है कि नहीं। आठवां नंबर और लास्ट क्वेश्चन कि सर संक्षेपन कैसे करें। दो गो संक्षेपन करे वाला रहता है, जिसमें से कोई एगो के संक्षेपन करेला कहता है, ठीक है। संक्षेपन मतलब कि बड़का कहानी के जो है शॉर्ट तरीका से लिखना, जैसे कि कोई कहानी जो है सौ वर्ड के है, सौ वर्ड के है, ठीक है ना, तो उसको तीन से भागा देके जितना वर्ड आएगा ना उतना वर्ड में जो है हम लोग संक्षेपन करते हैं। जैसे कि सौ वर्ड के है, तीन से भागा देंगे लगभग तैंतीस आएगा, तैंतीस वर्ड में उस कहानी को शॉर्ट बना के लिखा जाता है। आपको पूरा इस संक्षेपन वाला वीडियो, जो लास्ट वाला वीडियो का लिंक होगा, उसमें संक्षेपन करने के बारे में आपको बताया गया है। तो हमें पूरा विश्वास है कि अगर आप इस पूरे वीडियो को देखे हैं, एक एक जाकर लिंक को खोलिए और आराम से पढ़िए, यकीनन हिंदी में आप जो है सौ में सौ स्कोर करेंगे। और इस तरह के जो है हम इंग्लिश के भी वीडियो बना चुके हैं। इंग्लिश में भी एक वीडियो है जिसमें हमने पूरे सिलेबस को कवर किया है और उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरा हम लिंक डाल दिए हैं। तो अब कोनो नहीं कहेगा कि इसी तरह के इंग्लिश का वीडियो बनाइए या हिंदी, हिंदी का वीडियो बनाइए। हिंदी इंग्लिश पूरा सिलेबस हम कंप्लीट करवा चुके हैं, एक एक क्वेश्चन हम बउआ की तरह बताए हैं। अब सिर्फ आपको मेहनत की ज़रूरत है। यकीनन आप मेहनत करते हैं ना सर, आपका रिजल्ट बहुत बढ़िया आएगा।
हिंदी इंग्लिश जो है सब्जेक्ट स्कोर करने वाला सब्जेक्ट है। देखिए अब आपके ऊपर जो है डिपेंड करता है, आप ही के ऊपर हम भी निर्भर हैं, है कि नहीं। वीडियो देखे हैं, अच्छा लगा है शेयर कीजिएगा, नहीं अच्छा लगल है आपके अनुसार आप जो करना है, ठीक है कि नहीं। वीडियो देखें उसके लिए धन्यवाद।